हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है Eminent Study पर। चलिए chemistry gk आज शुरू करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लगभग हर पेपर में कई सारे क्वेश्चन केमिस्ट्री पार्ट से आ जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित होता है, इसी में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन जो न्यूट्रॉन होते हैं तो प्रोटॉन पॉजिटिव होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है। नेक्स्ट है पीवीसी विनाइल क्लोराइड का बहुलक है, यानी पॉली विनाइल क्लोराइड, ये इसका पूरा नाम है। कई बार तो पीवीसी का फुल फॉर्म ही पूछा पूछा जा चुका है। सैकरीन टालुइन से बनता है। नेक्स्ट, मानव ने सबसे पहले तांबा धातु का प्रयोग किया, ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कई बार रिपीटेड है ये। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, यदि आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। चलिए आगे देखते हैं। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है मीथेन, इसे मार्श गैस भी कहा जाता है, इसका सूत्र है सी एच फोर। नेक्स्ट है लाल चींटियों में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट है माणिक्य और नीलम, ये एल्यूमिनियम के ऑक्साइड हैं। नेक्स्ट है बर्तन बनाने के लिए उपयोग में आने वाली मिश्र धातु जर्मन सिल्वर, कॉपर, जिंक तथा निकल का एलॉय है। नेक्स्ट एलपीजी द्रवित पेट्रोलियम गैस में प्रोपेन और ब्यूटेन गैस होती है, इसे आप बीपी के उसमें ट्रिक से जान जाते हैं, बीपी मतलब ब्यूटेन और प्रोपेन। नेक्स्ट है तंबाकू में निकोटिन पाया जाता है। रेडियो सक्रियता की खोज हेनरी बेकुरल ने की थी। पीने के पानी में कीटाणुनाशक के रूप में क्लोरीन का प्रयोग होता है। पीने के पानी में कीटाणुनाशक के रूप में क्लोरीन का प्रयोग होता है। ब्लीचिंग पाउडर के रूप में कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तीनों का इस्तेमाल किया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर के रूप में कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, कैल्शियम क्लोराइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तीनों का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है मार्श गैस में मुख्यतः मीथेन होती है, वही सी एच फोर। गोबर गैस में भी मुख्यतः मीथेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिल्वर ब्रोमाइड यानी कि ए जी बी आर का उपयोग फोटोग्राफी में होता है। फिर है आसुत जल माने डिस्टिल्ड वाटर सर्वाधिक शुद्ध जल होता है, इसके बाद वर्षा का जल शुद्ध होता है, यानी सबसे ज़्यादा प्योर डिस्टिल्ड वाटर होता है यानी कि आसुत जल, और उसके बाद वर्षा का जल सबसे शुद्ध होता है। नेक्स्ट है एक रेयॉन, ये कृत्रिम रेशा है जो सेलुलोज से बनता है। गंदे पानी को साफ करने के लिए फिटकरी का उपयोग होता है। फिटकरी का सूत्र भी देखना हो तो देख सकते हैं, K two S O four A L two S O four का होल थ्राइस और twenty four H two O, ये फिटकरी का सूत्र है। नेक्स्ट है साबुन के उद्योग से मिलने वाली जो बाई प्रोडक्ट है वो ग्लिसरॉल होता है। नेक्स्ट है कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए ऑक्सैलिक एसिड का प्रयोग किया जाता है।
डिटर्जेंट में सोडियम और पोटेशियम के बाइकार्बोनेट होते हैं। जो अपना डिटर्जेंट होता है उसमें सोडियम और पोटेशियम के बाइकार्बोनेट होते हैं। नेक्स्ट है, पुराने तैल चित्रों को सुधारने के लिए हाइड्रोजन परऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, यानी कि एच टू ओ टू। ये हाइड्रोजन परऑक्साइड का फॉर्मूला है। गुब्बारों में हाइड्रोजन की जगह हीलियम गैस भरी जाती है क्योंकि यह अक्रिय गैस है तथा हाइड्रोजन की तरह ज्वलनशील नहीं होती है। गुब्बारों में भी और वायुयान के टायरों में भी। वैसे तो हाइड्रोजन सबसे हल्की गैस होती है, लेकिन ज्वलनशील होने के कारण वायुयान के टायरों में और गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस ही भरी जाती है। रक्त में लोहा धातु पाई जाती है, पाया जाता है। नेक्स्ट है टी एन टी, ट्राईनाइट्रोटोलुइन, एक विस्फोटक पदार्थ है जो अमोनियम नाइट्रेट के मिश्रण से तैयार किया जाता है। फिर नेक्स्ट है एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन के बने होते हैं। नेक्स्ट पैराशूट टेरिलीन से बनता है। दूध एक प्राकृतिक पायस है। तो पायस का मतलब जब एक अमिस, जब एक, मतलब दोनों द्रव होंगे लेकिन वो अमिश्रणीय द्रव होंगे और दोनों को एक दूसरे में डाल दिया जाए तो वो जो बनता है वो पायस होता है। जैसे नॉर्मल एग्जांपल आप समझ सकते हैं, जल में तेल और तेल में जल, या तो आप जल में तेल मिला दीजिए, दोनों साफ साफ दिखते हैं, या तेल में जल मिला दीजिए, वही कहलाता है पायस। तो दूध एक प्राकृतिक पायस है, इमल्सन। नेक्स्ट है लोहे में जो जंग लगने की क्रिया है वो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया है। नेक्स्ट पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण है। सोने की शुद्धता कैरेट में बताई जाती है और जो शुद्ध सोना होता है वो 24 कैरेट का होता है। नेक्स्ट है वैसलीन पेट्रोलियम से प्राप्त होता है। नेक्स्ट साधारण नमक का रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड यानी कि एन ए सी एल। धोने के सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट यानी कि N A two C O three into ten H two O. Next है खाने के सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट, इसे बेकिंग सोडा भी कहा जाता है। इसका सूत्र है N A H C O three. Next है बेकरी में किस सोडा का प्रयोग करते हैं? वही baking soda N A H C O three. बुझा हुआ चूना रासायनिक दृष्टि से क्या है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है यानी कि सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। फिर मरा हुआ चूना रासायनिक दृष्टि से क्या होता है? ये कैल्शियम कार्बोनेट है यानी कि सी ए सी ओ थ्री। इसी को, इसी से चाक बनता है, यही मार्बल का सूत्र भी है। चाक क्या वही कैल्शियम कार्बोनेट, मरा हुआ चूना यानी कि C A C O three. Next question है ताज़ा चूना का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि सी ए ओ। नेक्स्ट है कॉपर सल्फेट को नीला थोथा कहा जाता है यानी कि C U S O four into five H two O. कौन सी हंसाने वाली गैस है? नाइट्रस ऑक्साइड है यानी कि एन टू ओ। जिप्सम क्या है? Calcium sulphate. Next है शुष्क बर्फ। एक सेकंड दोस्तों, शुष्क बर्फ, शुष्क बर्फ क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क गैस कहते हैं। लाल दवा क्या होती है? पोटेशियम परमैंगनेट लाल दवा कहते हैं, यानी कि K M N O four. Next है सोरा का रासायनिक नाम, ये कहलाता है पोटेशियम नाइट्रेट। फिर सोरा या पोटेशियम नाइट्रेट का इस्तेमाल किसमें किया जाता है? तो ये होता है बारूद बनाने में, यानी कि गन पाउडर। बारूद बनाने के लिए सोरा या पोटेशियम नाइट्रेट का इस्तेमाल किया जाता है, बारूद अर्थात गन पाउडर। ये किसका किसका मिश्रण होता है? गंधक यानी कि सल्फर, कोयला यानी कि चारकोल और सोरा यानी कि पोटेशियम नाइट्रेट के मिश्रण से बारूद बनाया जाता है। नेक्स्ट है बारूद या गन पाउडर का आविष्कार रोजर बेकन ने किया था। फिर है ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन। ये क्या प्रक्रिया होती है कि आज जब कोई ठोस पदार्थ होता है उसे यदि गर्म किया जाए तो वो बिना द्रव में बदले सीधे वाष्प बन जाता है, माने सीधे गैस बन जाता है। ये क्रिया ऊर्ध्वपातन कहलाती है। जैसे आप कपूर को जलते देखे होंगे, नौसादर को देखे होंगे, ये सब सब्लिमेशन से ही होते हैं। ये ऊर्ध्वपाती पदार्थ है। नेक्स्ट है परमाणु की संरचना का सिद्धांत किसने दिया था? ये जॉन डाल्टन ने दिए थे। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। इसमें आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों की खोज एक ट्रिक से कर सकते हैं, ईंट पर नाच। हिंदी से है ईंट पर नाच। तो ई से इलेक्ट्रॉन, टी से थॉम्सन, प से प्रोटॉन, are से रदरफोर्ड और नाच में न से न्यूट्रॉन, च से चैडविक। ये आपको क्रम नहीं भूलेगा कभी। परमाणु के नाभिक में अर्थात केंद्र में कौन सा कण होता है? तो इसका राइट आंसर है प्रोटॉन। प्रोटॉन में कौन सा आवेश रहता है? तो धनावेश होता है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉन में कौन सा आवेश रहता है? वही ऋणावेश। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चैडविक ने की थी। इनका पूरा नाम हेनरी चैडविक है। नेक्स्ट है परमाणु के किस कण में कोई आवेश नहीं रहता? तो ये न्यूट्रॉन है जो एक एक उदासीन होता है, ये आपको बता दिए। इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन में न्यूट्रल यानी कि उदासीन होता है। नेक्स्ट, परमाणु में इलेक्ट्रॉन कहाँ रहता है? तो ये परमाणु के नाभिक में रहता है, यानी कि केंद्र का चक्कर लगाता रहता है। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है। और सबसे अगर हल्की धातु की बात की जाए तो ऑस्मियम सबसे हल्की धातु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब अगले वीडियो में लेके आएंगे दोस्तों। ज़्यादा यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।